दो वीडियो देखकर परिसान हूँ, वज़य जो भी हो, आप कौन होते हैं किसी को तालीवानी सजा देने वाले। और इसलिए परिसान हूँ, देख लिजे तस्वीर, देख लिजे, मंसौर और राजगड की तस्वीर है, खौफनाख तस्वीर है, कानून को हाथ मे लेके इतना बेरहमी से कोई किसी को मारता है क्या, बताईए। आप कौन होते हैं, एक-एक करके दोनों घटना बता देता हूँ, ये वीडियो राजगड का है, यहाँ इन दोनों की बस इसलिए पिटाई हो रही है, क्योंकि इन पर चोरी का शक था, बस इसलिए पिट रहे हैं, मतलब चोरी के शक पर आप इस तरह से मारेंगे, राजगड में ब्यावरा के पास राहुल वर्मा और अभिसेख राजपूत की गाउवालों ने इतनी पिटाई की, इतनी पिटाई की, कि एक का हाथ और दूसरे का पैर तोड़ भी, बताईए। ये कौन लोग हैं, हद होती है, इन लोगों को सक था कि इन दोनों ने मोटर पंप चोरी किया है, इतना पीट दिया कि दोनों अधमरे हो गए, जहाँ थाना पुलिस करना चाहिए था, वहाँ पूरा गाउव खुद जज़ भी बन गया, और पुलिस भी, सुन लीज़े, इस डी ओपी क्या कह रही है? अब दूसरी खबर की बात कर लेता हूँ, मंदसौर से आई है, यहाँ इस युवक को सर्फ इसलिये पीटा जा रहा है क्योंकि इसने एक लड़की से प्यार किया और शादी कर लिया, क्या है पूरा मामला? देखिए इस रिपोर्ट में. मंदसौर में एक लड़के को लव मेरिज करना बहुत भारी पड़ गया. लव मेरिज से नाराज लड़की के परिचनों ने यह वक को तालिबानी सजा दे डाली. दरसल नीमच के राहूल और पूजा ने लव मेरिज कर तो ली, तो मंदसौर में गुसाई परिचनों ने राहूल और उसके दोस्त को जम कर पीट दिया. युफ्ती के मामा और परिचनों ने यह वक को रीती रिवाज और रश्ट्मु के साथ शादी कराने के बहाने मंदसौर बुलाया, जिसके बाद राहूल और उसके दोस्त को जम कर पीटा. वही पूरी घटना का वीडियो भी बनाया गया जो अब तेजी से वाइरल हो रहा है. मामले ने तुल पकड़ा तो मंदसौर की वाइडी नगर थाना पुलिस सक्रिये हुई और पुलिस ने वीडियो के आधार पर सातों आरूपियों को गरफतार कर सलाखों के पीछे भीज दिया है. वही पिटाई से घायल योवक का इलाज जारी है.